सो हेलो बच्चों, welcome to exam news. तो बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको जीके के क्वेश्चंस कराऊंगा बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के लिए। एंड इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो लास्ट ईयर KGMU के एग्जाम में आए थे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो पहला क्वेश्चन है वो आपका है माउंट हैरियट नेशनल पार्क कहाँ पे है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका हिमाचल प्रदेश, सेकंड है आपका अंडमान निकोबार, थर्ड है आपका असम एंड फोर्थ है आपका मिजोरम। तो चलिए आप करेक्ट ऑप्शन जान लेते हैं। सो बच्चों, जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है आपका option number B, that is Andaman and Nicobar island. तो चलिए आप जान लेते हैं आपका सेकंड क्वेश्चन क्या है। सो आपका जो सेकंड क्वेश्चन है वो है बेल्टा नेशनल पार्क कहाँ पे है। तो जो आपके ऑप्शंस हैं वो हैं A Uttar Pradesh, B Bihar, C Jharkhand and D है आपका छत्तीसगढ़। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आपका करेक्ट ऑप्शन क्या है। सो जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है option number C, that is Jharkhand. So चलिए अब जान लेते हैं कि आपका थर्ड क्वेश्चन क्या है। सो आपका जो थर्ड क्वेश्चन है वो है कुद्रेमुख नेशनल पार्क कहाँ पे है। ऑप्शन नंबर ए है आपका तमिलनाडु, बी है केरला, सी है आंध्र प्रदेश एंड डी है कर्नाटका। चलिए अब जान लेते हैं कि आपका करेक्ट ऑप्शन क्या है। सो जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है option number D, that is Karnataka. Means आपका कुद्रेमुख नेशनल पार्क आपका कर्नाटका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पन्ना नेशनल पार्क कहाँ पे है एंड आपके ऑप्शंस हैं A Madhya Pradesh, B Andhra Pradesh, C Uttar Pradesh and D आपका है हिमाचल प्रदेश। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आपका करेक्ट ऑप्शन क्या है। सो जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है A, that is Madhya Pradesh. So आपका पन्ना नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में होगा। एंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन वो है आपका वाल्मीकि नेशनल पार्क कहाँ पे है एंड आपके ऑप्शंस हैं A Madhya Pradesh, B Bihar, C Rajasthan and D Tamil Nadu. So चलिए अब जान लेते हैं कि आपका करेक्ट ऑप्शन क्या है। सो जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है आपका option number B, that is Bihar. मतलब आपका वाल्मीकि नेशनल पार्क बिहार में होगा। तो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका सुल्तानपुर नेशनल पार्क कहाँ पे है एंड आपके ऑप्शंस हैं A Uttar Pradesh, B Bihar, C Haryana and D Jharkhand. तो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका करेक्ट ऑप्शन क्या है। तो जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है option number C, that is Haryana. मतलब सुल्तानपुर नेशनल पार्क आपका हरियाणा में पड़ेगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बलफकरम नेशनल पार्क कहाँ पे है। आपके ऑप्शंस हैं A Meghalaya, B Tripura, C Assam and D है आपका सिक्किम। तो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। सो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है option number A, that is Meghalaya. Means आपका बलफकरम नेशनल पार्क है आपका मेघालय में। एंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है पेपीकोंडा नेशनल पार्क कहाँ पे है एंड आपके ऑप्शंस हैं A Odisha, B Tamil Nadu, C Kerala and D है आपका आंध्र प्रदेश। तो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। तो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है डी आंध्र प्रदेश। मीन्स आपका पेपीकोंडा नेशनल पार्क आंध्र प्रदेश में पड़ेगा। सो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है गिर नेशनल पार्क कहाँ पे है एंड आपके ऑप्शंस हैं A Madhya Pradesh, B Gujarat, C Rajasthan and D है आपका महाराष्ट्र। तो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। सो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है option number B That is Gujarat. So जो आपका गिर नेशनल पार्क है वो गुजरात में पड़ेगा। तो चलिए अब जान लेते हैं कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है भितरकनिका नेशनल पार्क कहाँ पे है? एंड आपके ऑप्शंस हैं A Odisha, B Karnataka, C Assam and D Goa. And चलिए आप जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। सो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है बी उड़ीसा। एंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है किबर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? एंड आपके ऑप्शंस हैं A Chhattisgarh, B Jammu Kashmir, C Sikkim and D है आपका हिमाचल प्रदेश। सो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। सो जो आपका करेक्ट आंसर है वो आपका है डी हिमाचल प्रदेश। मतलब आपका किबर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपका हिमाचल प्रदेश में पड़ेगा। एंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है पेरियर नेशनल पार्क कहाँ पे है? एंड आपके ऑप्शंस हैं A Tamil Nadu, B Andhra Pradesh, C Kerala and D है आपका कर्नाटका। तो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। सो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है आपका सी केरला, मीन्स आपका पेरियर नेशनल पार्क केरला में पड़ेगा। सो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है गुलमर्ग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? एंड आपके ऑप्शंस हैं A Himachal Pradesh, B Jammu Kashmir, C है आपका हरियाणा एंड डी है आपका दिल्ली। तो चलिए आप जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। तो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है option number B that is Jammu and Kashmir, means आपका गुलमर्ग नेशनल पार्क आपका जम्मू कश्मीर में पड़ेगा। एंड चलिए अब जान लेते हैं कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है संजय नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो आपके ऑप्शंस हैं A Bihar, B Uttar Pradesh, C Gujarat and D है आपका मध्य प्रदेश। तो चलिए जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। सो आपका करेक्ट आंसर है डी मध्य प्रदेश, मीन्स आपका संजय नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में पड़ेगा। एंड चलिए अब जान लेते हैं कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है Shravasti valley wild life sanctuary कहाँ पे है? एंड आपके ऑप्शंस हैं A Maharashtra, B Rajasthan, C Karnataka and D है आपका केरला। तो चलिए जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। सो आपका करेक्ट आंसर है वो है option number C that is Karnataka. So जो आपका Shravasti valley wild life sanctuary है वो आपकी कर्नाटका में पड़ेगी। एंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी कहाँ पे है? एंड आपके ऑप्शन हैं A Kerala, B Assam, C Andaman and Nicobar island and D है आपका दमन एंड दीव। तो चलिए जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। सो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है option number A that is Kerala, means आपका जो वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो आपकी केरला में पड़ेगी। एंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है तडोबा नेशनल पार्क कहाँ पे है? एंड आपके ऑप्शन हैं A Odisha, B Gujarat, C है वेस्ट बंगाल एंड डी है आपका महाराष्ट्र। एंड चलिए जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है। सो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है option number D that is Maharashtra. So जो आपका तडोबा नेशनल पार्क है वो आपका महाराष्ट्र में पड़ेगा। एंड जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे होगी? एंड जो आपके ऑप्शन है वो है A Maharashtra, B Madhya Pradesh, C Manipur and D है आपका पंजाब। सो चलिए जान लेते हैं कि आपका करेक्ट आंसर क्या है।
सो जो आपका करेक्ट आंसर है वो है option number B, that is Madhya Pradesh. Means आपका बोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी मध्य प्रदेश में पड़ेगी। एंड चलिए जान लेते हैं कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है पेंगोलाखा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपकी कहाँ पे है। एंड आपके ऑप्शंस हैं A Sikkim, B Mizoram, C Tripura and D है आपका मेघालय। एंड जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो है आपका A, that is Sikkim. So जो आपका पेंगोलाखा नेशनल पार्क है वो आपका सिक्किम में पड़ेगा। एंड चलिए आप जान लेते हैं कि आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। सो जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है मुरली नेशनल पार्क कहाँ पे है। एंड आपके ऑप्शन हैं A Assam, B Andaman and Nicobar island, C Mizoram and D है आपका सिक्किम। एंड जो आपका करेक्ट ऑप्शन है वो आपका है सी मिजोरम। मीन्स आपका मुरली नेशनल पार्क आपका मिजोरम में पड़ेगा।
तो बच्चे
ये मैंने KGMU के BSc Nursing Entrance Exam के लिए टॉप ट्वेंटी जी के क्वेश्चन करा दिए। एंड ऐसे ही और वीडियोस आपको चैनल पे मिलते रहेंगे। सो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.